नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपसे online Adda for study YouTube channel पर। दोस्तों, आप सभी जानते हैं किसी भर्ती संबंधित कोई भी सूचना होती है आप सभी को online Adda for study channel के माध्यम से दी जाती है। उसी का हम इस वीडियो में हम बात करेंगे तमाम भर्तियों की लेटेस्ट अपडेट को लेकर। तो बनवा में सारी अपडेट हम कवर करते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं उत्तर प्रदेश के अंदर, जैसा कि आप जानते हैं कि लगातार तमाम शिक्षक भर्तियों की हम बात करें, यूपीपीएससी, UPSSSC से आने वाली तमाम भर्तियों को लेकर बात करें, या फिर कोई भी भर्ती जिसको लेकर युवा छात्र आज की तारीख में परेशान है उनको लेकर लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। तो ऐसे में आज का दिन काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है। 5 जून को छात्रों के माध्यम से उत्तर प्रदेश बेरोजगार दिवस के रूप में मनाया जाएगा। उम्मीद है सभी छात्र बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा लेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा कहीं ना कहीं यहाँ पे जो ट्वीट है वो करेंगे, क्योंकि सरकार को जगाने का समय यही है। छः महीने का समय शेष है चुनाव के अंदर, लेकिन सरकार के माध्यम से एक ही भर्ती अभी अंतिम रूप नहीं दिया गया है। सभी भर्तियों के अंदर आवेदन लटके हैं या फिर आवेदन होने के बाद में परीक्षा लटकी हुई है। और इतना तो आप सभी जानते हैं कि किसी की जब नियुक्ति भी लटकी होती है तो नियुक्ति भी नहीं दी जाती है अगले छः महीनों के अंदर। तो इतना सब कुछ क्या हो पाएगा, इसी को लेकर छात्रों के माध्यम से आज की तारीख में चाहे वो कोई शिक्षक भर्ती हो, चाहे अगर हम बात करें यूपीपीएससी, UPSSSC या फिर यूपीएसआई, इसके अलावा जो भी भर्तियां लटकी हुई हैं उन सभी को लेकर अपनी मांग आप सभी को रखनी है TWITTER पर। जैसा कि आप सभी को यहाँ पर भी देखने के लिए मिल जाएगा कि सीएम जी के माध्यम से यहाँ दावे तो किए गए थे कि भाई अगले छः महीनों के अंदर भर्तियों को शुरू करवा दिया जाएगा, नियुक्ति पत्र दे दिए जाएंगे। ना तो अभी तक कोई भर्ती पूरी हुई है। जैसा कि आप सभी देख पाए कि यूपी के बेरोजगार अभ्यर्थी परेशान हैं। यूपी ट्रिपल एस सी को जिंदा करो, पीईटी को रद्द करो, बीडीओ जी एग्जाम डेट घोषित करो। ये यूपी ट्रिपल एस सी वाले छात्रों के माध्यम से अपने अपने हैशटैग बना लिए गए हैं। सेम आप सभी को भी अपनी जो मांग है वो यहाँ पर रखनी है। जो भी चाहे किसी भी भर्ती से संबंधित है, सबसे बड़ा हैशटैग आप सभी का होगा यूपी बेरोजगार दिवस। इसके साथ में अपनी मांग आप सभी लिखें किसी भर्ती से संबंधित है, जिससे कि सरकार को पता चले कि आखिर मामला कितना बड़ा है। मैंने कल इसको लेकर आप सभी को बताया भी था कि बड़े दुख की बात है, नौकरी आपकी, रोजगार आपका, परीक्षा आपकी, रिजल्ट आपके नहीं आते, भर्ती आपकी नहीं होती, नियुक्ति आपकी नहीं होती। हम आपको सपोर्ट करते हैं लेकिन आप लोग हमें सपोर्ट नहीं करते। हम आपको कह रहे हैं आपको वीडियो ही तो शेयर करनी है। अब शेयर का बटन दबाना इतना मुश्किल समय आ चुका है कि आपको कहना पड़े कि शेयर का बटन दबाइए, लोगों तक पहुँचाइए। इससे बेनिफिट सिर्फ और सिर्फ आपको होगा। छः महीने का समय शेष है, एक बार अकेले बैठ करके सोचना, किसी भर्ती की आप तैयारी करें, क्या वो भर्ती पूरी हो सकती है? क्या सरकार ने इससे पहले कभी कोई भर्ती इतने कम समय पूरी की है? हिसाब लगा करके देखोगे तो आपको पता चलेगा। कोई मीडिया आपकी रोज़गार को लेकर बात नहीं करती है। जब आपकी बात उठाई जाती है तो उसको आप लोग आगे पहुंचाने का कार्य किया करें, क्योंकि ये सब कुछ आप सभी का लटका हुआ है। अगर भर्तियाँ नहीं होती है, चुनाव आ जाते हैं, तो उसके बाद आप सभी को पता है कि लंबा इंतजार करना पड़ेगा। तो ऐसे में आज एक अच्छा दिन है यूपी बेरोजगार दिवस के रूप में, तो ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थी जुड़ें। बाकी जो नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर उसके बारे में हैशटैग मैं आप सभी को आगे बता दूंगा। उससे पहले एक और अपडेट देखने के लिए मिल रही जो कि यूपी टीईटी के बारे में है। जैसा कि आप सभी को मैंने कल ही बता दिया था कि टीईटी को यहाँ पे आजीवन किया गया है, लेकिन अभी यूपी टीईटी वैलिड नहीं है, चाहे वो 2011 का हो या उन्नीस या बीस या फिर इक्कीस में जो होने वाला है, है ना। उसका रीज़न ये है क्योंकि केंद्र सरकार के अंडर में सिर्फ सी टेट आता है और सी टेट को सात साल से हटाकर यहाँ पर लाइफ टाइम कर दिया है। लेकिन उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा को लेकर सरकार के माध्यम से फैसला लेना है, क्योंकि सभी जो टेट होते हैं राज्य सरकार के, वो राज्य सरकार के अंडर में आते हैं और जब तक वो आदेश जारी नहीं करेंगे तब तक मामला क्लियर नहीं होता। उसी को लेकर यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा कि टीईटी आजीवन मान्य हो जाने से कम होगी परीक्षा में भीड़। यहाँ पे जो परीक्षा की बात की जा रही है वो टीईटी परीक्षा की बात की जा रही है, क्योंकि बार बार छात्रों को टीईटी देना पड़ता है। इससे छुटकारा तो मिल जाएगा, लेकिन प्रतियोगी परीक्षाओं के अंदर क्या होगा इसमें आप सभी को थोड़ा सोचना पड़ेगा। एक बार परीक्षा पास हो जाने के बाद भी अभ्यर्थी दोबारा नहीं करेंगे आवेदन। टीईटी परीक्षार्थी कम होगी प्रतिस्पर्धा, जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं। यूपी टीईटी दो हज़ार उन्नीस के अंदर पंद्रह लाख से अधिक अभ्यर्थी शामिल हुए थे और पास होने वालों की संख्या काफ़ी ज़्यादा कम रही थी। शिक्षक पात्रता परीक्षा में कम हो जाएंगे उम्मीदवार, जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं। इसी के साथ हम बात करें यूपी टीईटी के बारे में, तो यूपी टीईटी प्रमाण पत्र के बारे में जल्द आपको आजीवन देखने के लिए मिल सकता है। इसकी भी तैयारियां यहाँ पर शुरू कर दी गई हैं। तो ऐसे में अभी तक तो नहीं हुआ क्योंकि यूपी सरकार के माध्यम से फैसला लिया जाएगा। केंद्र सरकार के बाद अब यूपी में अध्यापक पात्रता परीक्षा के प्रमाण पत्र को आजीवन मान्य करार देने की तैयारी शुरू हो गई है। अभी तक यूपी टीईटी प्रमाण पत्र पाँच साल के लिए वैलिड होता था, चाहे आप प्राइमरी और जूनियर स्कूल यानी कक्षा एक से लेकर आठ तक पढ़ाने के लिए टीईटी अनिवार्य है। बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री डॉक्टर सतीश चंद्र द्विवेदी ने कहा कि केंद्र सरकार ने छात्रों के हित में फैसला लिया है, हम इस दिशा में कदम उठाएंगे। तो थोड़ा सा कदम नई शिक्षक भर्ती के लिए भी उठा लें, क्योंकि आप जानते हैं कि यूपी टीईटी को लेकर कहीं फ्रेम तो करवाना नहीं है, ज़िंदगी भर उसको रखना तो है नहीं, है ना, ऑक्सीजन तो है नहीं कि जब तक रहेंगे तब तक साथ देना, क्योंकि ये तो एक उम्र निकल जाएगी शिक्षक भर्ती की, तो यूपी टीईटी का क्या फ़ायदा है ना। तो अच्छी बात है, मंत्री जी ने यहाँ पे कहा है कि छात्रों के हित में कदम उठाया है, लेकिन एक कदम और उठा लिया जाए जो कि नई शिक्षक भर्ती के लिए हो। उन्होंने कहा कि इस पात्रता परीक्षा को लेकर बाद में शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए हम लेते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि पात्रता परीक्षा के बाद में एक शिक्षक भर्ती करवाई जाती है, जो कि शिक्षा का अधिकार कानून तहत टीईटी की शुरुआत दो हज़ार ग्यारह में की गई थी। पात्रता आजीवन रहने से अभ्यर्थी को बार बार परीक्षा में बैठने से मुक्ति मिलेगी, लेकिन एक बार शिक्षक भर्ती मिल जाएगी तो हो सकता है कि उनको शिक्षक भर्ती या पीईटी को लेकर या टीईटी को लेकर परेशान होने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो अच्छी बात है। फिलहाल यहाँ पे आप सभी के सामने बेसिक शिक्षा मंत्री जी के माध्यम से भी कहा गया कि जल्द इसको लेकर जो तैयारियां वो की जा रही हैं और सरकार भी इसको लेकर जो घोषणा है वो कर देगी कि यूपी टीईटी भी आप सभी का आजीवन मान्य हो जाता है। उसके बाद में चाहे आपका दो हज़ार ग्यारह से हो या दो हज़ार बीस का, सभी के सभी आपके आजीवन हो जाएंगे, लेकिन अभी नहीं हुए हैं, अभी सिर्फ सीटेट किया गया है, ध्यान रखें, ठीक है। तो ये बात हो जाती है यूपी टीईटी को लेकर। एक बार फिर से मैं आपको बता दूं, जिन छात्रों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक कर दें, साथ में शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।
इसी के साथ हम बात करें अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सरकार के माध्यम से लगातार यहाँ पे कई फैसले लिए जा रहे हैं, चाहे वो डीएलएड को लेकर हो, चाहे बीएड प्रवेश परीक्षा के बारे में या टीईटी के बारे में हाल ही में बयान दिया गया है, लेकिन नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर सरकार पूरे तरीके से मौन है। आज की तारीख में छात्रों के माध्यम से यूपी बेरोजगार दिवस मनाया जा रहा है। इससे पहले आप सभी जानते हैं कि यूपी प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए छात्रों के माध्यम से सात लाख से ज़्यादा जो ट्वीट है वो आपको देखने के लिए मिले। अब उसी क्रम में छात्रों के माध्यम से सतानवे हज़ार शिक्षक भर्ती के लिए आज की तारीख में आप सभी को देखने के लिए मिलेगा कि उत्तर प्रदेश बेरोजगार दिवस के रूप में शिक्षक भर्ती के छात्रों के माध्यम से अपना जो हैशटैग है बनाया गया है अनएम्प्लॉयमेंट डे, जैसा कि आप सभी देख पाए बेरोजगार दिवस के रूप में यहाँ पे यूपीपीआरटी की शिक्षक भर्ती की जो मांग है वो आप सभी के सामने की जाएगी। जो हैशटैग आप सभी को दिया गया है 5 जून को आप सभी को इस्तेमाल करना है, मतलब कि आज सुबह ग्यारह बजे से आप सभी को लगातार यहाँ पे जो ट्वीट है वो करने हैं। मैं भी आप सभी के बीच लगा रहूँगा, ज़्यादा से ज़्यादा आप सभी ट्वीट करें, मैं भी आप सभी के साथ में लगातार आपके ट्वीट को रिट्वीट करूंगा, ठीक है। तो ऐसे में यहाँ पे आप सभी के सामने देखने के लिए मिलता है कि सतानवे हज़ार शिक्षक भर्ती के लिए एक बार फिर से आप सभी के सामने जो ट्विटर वार है वो होने वाला है। ऐसे में दूसरी तरफ आप सभी जानते हैं कि एक और आप सभी के सामने सबसे बड़ा ट्विटर वार देखने के लिए मिलेगा, जो कि संबंधित होगा यूपी बेरोजगार दिवस के रूप में। तो ऐसे में किसी भी मामले से संबंधित अगर आप ट्वीट करना चाहते हैं तो इस हैशटैग का आप इस्तेमाल करें और साथ में चाहे आप नई शिक्षक भर्ती के लिए हैशटैग बनाएं या उनहत्तर हज़ार के लिए बनाएं या किसी भर्ती के लिए, लगातार अपनी मांग यहाँ पर रखते रहें, चाहे वो एल टी ग्रेड के छात्र क्यों ना हो। इसी के साथ हम बात करें अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है यूपी ट्रिपल एस सी को लेकर। यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से कई नए परिणाम आप सभी को आगामी समय के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। कल की तारीख में हमें जानकारी मिली थी कि युवा विकास कल्याण को लेकर यहाँ पे जो परिणाम वो जारी कर दिया जाएगा, जो कि वेबसाइट पर जारी कर दिया गया। मैं आप सभी के लिए वीडियो बना ही रहा था, तब तक वेबसाइट पर आ भी गया। इसके साथ एक और जानकारी देखने के लिए मिली कि अगला जो परिणाम जारी होगा वो स्टेनो का आपको देखने के लिए मिलेगा, जो कि 10 तारीख के बाद में कभी भी आप सभी के सामने आने वाला है। उसी क्रम में यहाँ पे भी आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा कि पाँच सौ उनसठ युवाओं को सरकारी नौकरी को लेकर चयन परिणाम जारी कर दिया गया है। यूपी डबल एस सी के माध्यम से अगर बात करें व्यायाम प्रशिक्षक तथा क्षेत्रीय युवा कल्याण को लेकर जो परिणाम है वो जारी कर दिया गया है। 2018 में जो भर्ती है वो शुरू की गई थी, जिसके लिए अगर बात करें 728 रिक्त पद थे, जिसके सापेक्ष पाँच सौ उनसठ अभ्यर्थियों का चयन किया गया है। तो ऐसे में यहाँ पे आप सभी के सामने चीज़ें वो स्पष्ट हो जाती हैं कि एक और जो परिणाम है वो जारी हो गया है। अब इसके बाद में जो अगला परिणाम जारी किया जाएगा वो आपको स्टेनो का देखने के लिए मिलेगा। साथ ही अगर बात करें परीक्षाओं की तारीखों को लेकर भी यूपी डबल एस सी में जो काम है वो शुरू हो चुका है, क्योंकि यूपी डबल एस सी भी अब तैयारी करनी शुरू कर चुका है। इससे पहले भी आप सभी को कई मीटिंग देखने के लिए मिली है। अगली जो मीटिंग होने वाली है मंगलवार या बुधवार को आपको देखने के लिए मिलेगी, जहां पर परीक्षाओं की तारीखों को लेकर जो ऐलान है वो किया जाएगा।
प्राप्त जानकारी के अनुसार उनका कहना है कि बुधवार को कई परीक्षाओं को लेकर जो मंथन है वो होगा। अगर सहमति बनती है तो नई परीक्षाओं की तारीखों का जो ऐलान है वो कर दिया जाएगा। तो ये बड़ी अच्छी खबर हो सकती है उन सभी छात्रों के लिए जो काफ़ी लंबे समय से कई परीक्षाओं को लेकर इंतजार में बैठे हैं। लेकिन फिलहाल आज होने वाले ट्विटर वार के अंदर भी आप सभी को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में यूपी ट्रिपल एस सी की तमाम भर्तियों की जो मांग है वो उठानी है, तभी आपको बेनिफिट देखने के लिए मिलेगा। तो ऐसे में अच्छी खबर यही है कि आप सभी के सामने कई परीक्षाओं को लेकर जो फैसले हैं वो अगले हफ्ते देखने के लिए मिलेंगे यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से, और अगला जो परिणाम होगा वह स्टेनो का जारी किया जाएगा। बाकी जो भी अपडेट होगी आप सभी को इस चैनल के माध्यम से लगातार मिलती रहेगी, तो लाइक और शेयर अवश्य कर दें। वहीं दूसरी तरफ बात करें, यूपीपीएससी के माध्यम से एक और नई भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी कर दिया गया है। जो भी एलिजिबल अभ्यर्थी इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा कि यूपीपीएससी ने मांगे आवेदन। चिकित्सा शिक्षा विभाग में बाल रोग विशेषज्ञ के सर्वाधिक 48 पद आपको देखने के लिए मिलते हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर के 102 पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू हो गई है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने एक सप्ताह में दूसरी बार सीधी भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी किया है। इस बार विभिन्न विभागों की अगर बात करें 130 पदों के लिए विज्ञापन जारी किया गया है, जिसके लिए ONLINE आवेदन की प्रक्रिया शुक्रवार को शुरू कर दी गई है। चिकित्सा शिक्षा विभाग की अगर बात करें, विभिन्न जो विशेषता वाले असिस्टेंट प्रोफेसर के सर्वाधिक 102 पदों के लिए जो आवेदन है वो शुरू कर दिए गए हैं। तो ऐसे में आवेदन को लेकर मैंने कल एक वीडियो बना दिया था जिसमें विज्ञापन के बारे में सारी जानकारी आप सभी को दे दी गई है सीधी भर्ती के संबंध में, तो एक बार उसको अवश्य देख लें। आई बटन के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा। इसी के साथ हम बात करें यूपी सरकार पे जो आरोप है वो लगा है सबसे बड़ा आरक्षण घोटाले को लेकर। उसके बाद हम बात करेंगे उनहत्तर हज़ार के बारे में। वैसे तो ये भी मामला उनहत्तर हज़ार से संबंधित है, लेकिन इसको लेकर सरकार पे यहाँ पे जवाब किया गया, मतलब सवाल किया है, तो उसके संबंध में आप सभी देखें कि आरक्षण में गड़बड़ी कर शिक्षकों की नियुक्ति अटका रही है सरकार। जैसा कि आप सभी देख पाए कि आम आदमी पार्टी के प्रदेश प्रभारी संजय सिंह ने प्रदेश सरकार पर उनहत्तर हज़ार शिक्षकों की भर्ती अटकाने की साजिश करने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि पिछड़े वर्ग के अभ्यर्थी जानबूझकर गड़बड़ी करके भर्ती किए गए शिक्षकों की नियुक्ति को अटकाया जा रहा है। संजय सिंह ने शुक्रवार को पार्टी पत्रकारों की अगर बात करें बातचीत में कहा कि कोरोना काल में एक और लोग जहां बेरोजगारी से परेशान है, वहीं सरकार जिनको नौकरी मिल चुकी है उनकी नियुक्ति का आदेश जारी नहीं कर रही है। उन्होंने कहा कि कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर आने की आशंका है, आम जनता भयभीत है और सरकार इससे निपटने की तैयारी के बजाय आपसी खींचातानी में लगी हुई है। सरकार भले ही चार लाख लोग चार लाख लोगों को नौकरी देने का दावा करती है, जो कि फर्जी है। उन्होंने कहा कि सरकार ने चार साल में सिर्फ उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती कराई है, लेकिन चयनितों को अब तक नियुक्ति नहीं मिल पाई है। तो ऐसे में इसमें जो मामले उठाए गए हैं, पहला मामला तो ये है कि जिनको अभी तक नियुक्ति नहीं मिली, मतलब थर्ड काउंसलिंग वाले छात्रों की बात की जा रही है। तो दूसरी तरफ यहाँ पे आरक्षण को लेकर भी सवाल उठाए गए हैं, क्योंकि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के माध्यम से पाँच हज़ार आठ सौ चवालीस पदों पर आरक्षण घोटाला घोषित किया गया है, लेकिन राज्य सरकार ने अभी तक इसके बारे में कोई जवाब दाखिल नहीं किया है।
इसी के साथ हम बात करें उनहत्तर हज़ार की थर्ड काउंसलिंग को लेकर खुशखबरी देखने के लिए मिल रही कि रोज़ रोज़ की छात्रों का जो झंझट है वो समाप्त हो गया है। प्राप्त जानकारी के अनुसार मैंने आप सभी को बताया था कि कल देर रात को आकर कि यहाँ पे जो डाटा डाटा का खेल खेला जा रहा था बीएसए साथ में सचिव के बीच में, वो यहाँ पूरे तरीके से समाप्त कर दिया गया है और ऐसे में डाटा उनके पास आ चुका है जो कि टोटल पिचहत्तर जिलों का है। सोशल मीडिया पर सीटों की संख्या को लेकर तमाम रोज़ दावे किए जाते हैं, लेकिन आधिकारिक तौर पर कोई डाटा उनके माध्यम से अभी नहीं बताया गया है, क्योंकि लगभग मैंने भी कई बार आपको बताया कि 6500 के समथिंग सीटें होने की संभावना है, लेकिन जब तक ऑथेंटिक नहीं हो जाता तब तक संभावना आप सभी जानते हैं कि संभावना तो पिछले डेढ़ महीने पहले चयन सूची आने की भी थी जो कि अधिकारियों के मुताबिक थी, लेकिन नहीं आई। इसी वजह से संभावनाओं के तौर पर ना चलें, क्योंकि ये अंतिम समय छात्र इस चीज़ को लेकर ज़्यादा परेशान है। तो सोशल मीडिया पर सीटों की संख्या को लेकर जो जानकारियाँ मिल रही हैं अभी ऑथेंटिक नहीं है, लेकिन दूसरी तरफ शासन के माध्यम से जानकारी मिली है कि टोटल पचहत्तर जिलों का डाटा हमारे पास आ चुका है। इस पर जो ऑडिटिंग का काम है वो जारी है, जो कि संभवतः आज की तारीख में समाप्त कर दिया जाएगा और ऐसे में मंडे तक आप सभी के सामने कुछ नए आदेश देखने के लिए मिल सकते हैं जो कि उनहत्तर हज़ार की थर्ड काउंसलिंग के संबंध में होंगे। ऐसे में थर्ड चयन सूची को लेकर जो छात्र इंतजार कर रहे हैं उनका भी यहाँ से जो इंतजार है वो समाप्त हो सकता है। बाकी आज की तारीख में होने वाले ट्विटर वार के अंदर अपनी पीड़ा भी आप लोग अवश्य लिखें। हैशटैग उनहत्तर हज़ार अगली चयन सूची के नाम से आप लोग इस्तेमाल करते रहें। अगर आप लोग सौ दो सौ भी कमेंट कर देते हैं तो हंड्रेड परसेंट यहाँ पर आपका मुद्दा भी ट्रेंडिंग में आ जाएगा, क्योंकि जब पूरे प्रदेश के छात्र यूपी बेरोजगार दिवस के रूप में ट्रेंड करवाएंगे तो उनहत्तर हज़ार का मुद्दा भी वहाँ पर हाईलाइट हो जाएगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा बड़ी संख्या के अंदर आप लोग भी जुड़ें, जल्दी से सरकार चयन सूची जारी करे, क्योंकि जानकारी तो दी गई किसी महीने काउंसलिंग करवा दी जाएगी, लेकिन जब तक यहाँ पर काउंसलिंग को लेकर डाटा पूरे तरीके से आप सभी के सामने नहीं आ जाता कि इस तारीख से आप सभी के जो काउंसलिंग है वो आपको देखने के लिए मिलेगी, साथ में चयन सूची जारी की जाएगी, तब तक आप लोग अपनी जो मांग है वो लगातार जारी रखें। हालांकि शासन से मिली जानकारी के अनुसार जल्द आप सभी के सामने जो इंतजार है वो समाप्त होगा, जो कि एक अच्छी खबर है चयन सूची वाले छात्रों के लिए। बाकी जो भी अपडेट होगी देर शाम तक आप सभी को online ADDA FOR STUDY channel के माध्यम से मिलती रहेगी। वीडियो को लाइक कर दें, साथ में शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.